पूर्व सांसद और Samajwadi Party के नेता Annu Tandon हमारे साथ, उनसे बात करते हैं। अनु जी, आपसे मेरा पहला सवाल ये है कि Samajwadi Party जिस तरह से कोशिश कर रही है उत्तर प्रदेश में मतदाताओं को लुभाने की, जो एक कोर कॉन्स्टिट्यूंसी है महिलाओं की, उनको कैसे आप एड्रेस कर रही हैं और कैसे आप ये कवायद कर रही हैं कि वो पार्टी के साथ में जुड़ें?
ऐसा है कि आप जनरल अगर बात करें आम जनता की, तो इस समय लुभाने की आवश्यकता नहीं है। सब बहुत दुखी हैं और सब जानते हैं कि हमारे अखिलेश यादव जी का जो कार्यकाल था वो बिल्कुल अलग था और उस समय सुकून था और हम जैसी महिलाओं के लिए एक बहुत ही सुरक्षित वातावरण था। तो लुभाने की ज़रूरत नहीं पड़ रही है, लोग अपने आप उनकी तरफ खिंचते चले आ रहे हैं और 2022 के चुनाव में ये साफ दिखाई पड़ेगा।
मुझे बात बताइए कि क्या ऐसी भी आपकी कोई योजना है कि Dimple Yadav जी की अगुवाई में कोई ऐसा अभियान चलेगा जिसमें महिलाओं तक मैसेज, जो आप बातें मुझसे कर रही है, ये मैसेज महिलाओं तक पहुंचाए, जो डिम्पल जी पूर्व सांसद भी रह चुकी हैं, काफ़ी एक्टिव रहती हैं, तो क्या ऐसा कुछ योजना, अभियान चलाने की योजना है?
ऐसा है, Dimple Yadav जी एक चेहरा है और हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी के साथ खड़ी महिलाओं के सशक्तिकरण का एक उदाहरण और महिलाओं की शक्ति का एक उदाहरण, वो एक शक्ति का स्वरूप बन के खड़ी हैं और उनके नेतृत्व में हम लोग कई चीज़ें सोच रहे हैं जो कि हम लोग मैनिफेस्टो में भी डालेंगे।
डिम्पल जी, इस बारे में आप लोगों से डिस्कशन होता रहता है कि क्या-क्या पॉइंट होने चाहिए, क्या इशू है जिनको एड्रेस करना, ये सब पूरी योजना बन रही है।
वो पूरा आ, हमारी राष्ट्रीय अध्यक्ष बनी है महिला सभा की जूही सिंह जी, Dimple Yadav जी हैं और भी बहुत सारी महिलाएं हैं और Dimple Yadav जी के नेतृत्व में कंटिन्यूस काम हो रहा है।
मुझे एक बात और आप बताइए कि, कि आ, आ, ये चूँकि बात अभी प्रेस कॉन्फ्रेंस में हुई है, इसमें पूर्वांचल एक्सप्रेसवे का भी एक मसला सामने आया है, उस पर जो अखिलेश यादव जी का एक कार्यक्रम था उसको इजाज़त नहीं दी गई है। अब आप लोग क्या उसको लेकर के प्लान कर रहे हैं? क्या उस पर कुछ आप लोग आगे कुछ विरोध प्रदर्शन करेंगे या कुछ अभियान आपकी ओर से चलेगा?
मेरे ख्याल से ये तो राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने आपको जवाब दे दिया और हम लोग उनके इशारे का इंतज़ार करेंगे।
एक आपसे एक आखिरी सवाल मेरा कि Annu Tandon का अपनी योजना क्या है? आप पूर्व सांसद रही हैं, आपने क्या सोचा है इस चुनाव में, आपकी क्या भूमिका रहेगी?
इस चुनाव में मेरी एक ही भूमिका है और वो है कि हमारे अखिलेश यादव जी राष्ट्रीय अध्यक्ष को हमें मुख्यमंत्री बनाना है, यहाँ की व्यवस्था को सुचारू रूप से चलाने की व्यवस्था बनाना है।
संविधान की रक्षा के लिए उनको मुख्यमंत्री बनाना ज़रूरी है। और जो हालात हैं, चाहे वो बेरोज़गारी के हों, चाहे किसानों के कुचलने वाली बात या किसानों की आ, सारी मंशाओं को कुचलने वाली बात हो, उनको फिज़िकली भी कुच कुचला जा रहा है, उनकी मंश उनकी भविष्य को भी कुचला जा रहा है। और महिलाओं के सशक्तिकरण की बात हो या महिलाओं की सुरक्षा की बात हो, इन सबको देखते हुए अखिलेश यादव जी को मुख्यमंत्री बनाना बस एक ध्येय ये है और यही मेरा काम होगा।